हेलो गाइस, कैसे आप सब? स्वागत है मेरे चैनल पर, मैं हूं Senpai Network और आज हम बहुत दिनों बाद Attack On Titan के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो Attack On Titan का स्टोरी पूरी तरह से कंक्लूड होने के बाद लगभग तीन महीना हो चुका है। Attack On Titan के एंडिंग को देखकर जो लोग इसके बारे में भूल गए हैं, मैं उनको बस एक छोटा सा रिमाइंडर दे देता हूँ। तो Attack On Titan का मांगा का एंडिंग फैंस के लिए बहुत ही ज्यादा डिससेटिस्फाइंग था। मुझे पहले ये एंडिंग टिपिकल लगा था क्योंकि most of the time tragic anime में एंडिंग ऐसे ही होता है, लेकिन उसके बाद जैसे Attack On Titan का मांगा कंक्लूड हुआ, उससे सारे फैंस बहुत ही ज्यादा निराश हुए। इसलिए आज के वीडियो में मैं ऐसे कुछ पॉइंट्स के बारे में बात करने जा रहा हूँ जिससे कि MAPPA Attack On Titan anime के एंडिंग को और भी ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं। तो मैं पहले ही बता देना चाहता हूँ कि मैं कोई फिल्मोग्राफी का एक्सपर्ट नहीं हूँ। आप लोगों को खुद से ही पता है कि Attack On Titan मांगा में कौन सी चीज गलत हुआ है और एडेप्टेशन के दौरान किस चीज को चेंज करने से एनिमे और भी बेहतर हो सकता है, ये आपको पहले से ही पता है। इसलिए यहाँ पर मैं बस एक लिस्ट के जरिए आपको ये बताना चाहता हूँ। एक और बात कह देता हूँ कि ये कोई टॉप टेन वीडियो नहीं होने वाला। यहाँ पर मैं बस दस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स काउंटडाउन की तरह बताना चाहता हूँ, इसलिए बिना वक्त गवाए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर टेन में है यमीर की कहानी। Attack On Titan सीरीज का one of the most fascinating character है यमीर, और Attack On Titan का प्रेजेंट का स्टोरी लाइन के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार है यमीर का इतिहास। सबसे पहला इंसान जिसको टाइटन की ताकत मिला था, हाँ यमीर को, उसकी इंस्लेवमेंट और मौत की वजह से एरन और उसके साथियों को इस अजीबोगरीब क्रिएचर से हमेशा लड़ना पड़ा। अगर एनिमे ने मांगा का लीड फॉलो किया तो फिर यमीर के कैरेक्टर के ऊपर और भी ज्यादा फोकस आएगा। लेकिन आपको पता ही है मांगा ने यमीर के कैरेक्टर और मोटिव के बारे में ज्यादा नहीं सोचा, इसलिए एनिमे ने अगर इस पार्ट को ध्यान से एग्जीक्यूट किया तो फिर हमें एक बेटर स्टोरी मिल सकता है। Number nine, commander Armin. Attack on Titan के फाइनल आर्क में हमें हांजी का सेक्रीफाइस देखने को मिला, जिससे कि उसकी बाकी कॉमरेड्स बच सके। इस घटना के पहले उन्होंने आर्मिन को सर्वे कॉर्प्स का नया कमांडर बना दिया था। तो सच कहे तो इसका तो कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि या तो most of the members Eren को फॉलो करते हैं, नहीं तो वो मर चुके हैं। इसलिए एक अच्छा स्ट्रेटेजिस्ट होने के बावजूद भी इस आर्क में हमें आर्मिन के लीडरशिप के बारे में कुछ भी जानने को नहीं मिला। अगर एनिमे ने इस सिचुएशन को थोड़ा सा भी डेवलप किया तो शायद हमें कंपेरेटिवली एक बेटर स्टोरी मिल सकता है। नंबर एट में है एरन का एंडिंग। Attack On Titan के फिनाले का सबसे कंट्रोवर्शियल चीज है शायद एरन का एंडिंग। मतलब आपको तो पता ही है, अपने दोस्तों के लिए फ्रीडम पाने के लिए एरन ने एक विलन का रोल ले लिया। मतलब सच कहे तो एक प्रोटोगोनिस्ट को आखिर में जाके एंटागनिस्ट की तरह दिखाना एनिमे में कोई नई बात नहीं है, लेकिन एरन का जो खुद का पर्सपेक्टिव है ये बस हमें मांगा के आखिर में ही देखने को मिला था। तो इसलिए एनिमे के पार्ट टू में जाके अगर एरन के पर्सपेक्टिव को और भी सही से दिखाया जाए तो शायद एंडिंग थोड़ा सा बेटर हो सकता है।
नंबर सेवन में है एरन का भयंकर काम। अपने दोस्तों को फ्रीडम देने के लिए विलेन बनने के बाद एरन ने क्या ना क्या किया। एरन और आर्मिन के फाइनल कॉन्वर्सेशन के दौरान उसे दो शुक्रिया कहते हैं फ्रीडम देने के चक्कर में एक मस्त मर्डरर बनने के लिए। तो मुझे लगता है कि एनिमे को इस हॉरेंडस एक्टिविटी को किसी भी तरह से सपोर्ट या फिर डाउन प्ले नहीं करना चाहिए। उसके बजाय इतने लोगों के जो जान गए, इसके बारे में एनिमे अगर थोड़ा सा स्टोरी ऐड करे तो फिर अच्छा रहेगा। नंबर सिक्स में है वॉर का स्टोरी लाइन। एरन के डिटेस्टेबल एक्शन और सैक्रिफाइस के बावजूद भी Paradis Island का प्रॉब्लम पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। बाद में बल्कि ये दिखाया गया है कि जब पूरा दुनिया उसके इस वॉर से रिकवर करेगा तब वो लोग उसके एक्शन का बदला लेगा। ऐसे शॉर्ट साइटेड प्लान एरन को पूरी तरह से एक विलन नहीं बनाता। और सच कहे तो अगर इस चीज को इंप्रूव किया जाए तो फिर शायद एनिमे का एंडिंग थोड़ा सा सेटिस्फाइंग हो सकता है। नंबर फाइव में है डिस्टेंट फ्यूचर में वॉर का प्रॉब्लम। तो जैसे कि लास्ट पॉइंट में मैंने बताया कि पैराडिस को तैयार रहना पड़ेगा एक वॉर झेलने के लिए, वैसे ही डिस्टेंट फ्यूचर में दिखाया गया कि क्वीन हिस्टोरिया यग्रिस को ट्रेन कर रहे हैं ठीक इसी वजह से। पहली बात तो खुद के कॉमरेड्स को धोखा देना, उसके बाद जाके एरन के मस मर्डर को सपोर्ट करना पहले से ही एक बहुत ही अजीब बात है, इसलिए इस जगह को एनिमे में इंप्रूव किया जा सकता है। नंबर फोर, हिस्टोरिया का बड़ा role. Attack On Titan anime का शायद सबसे ज्यादा पजलिंग कैरेक्टर है हिस्टोरिया, जिसे सबसे पहले क्रिस्टल लेंस के रूप में इंट्रोडक्ट किया गया। मांगा और एनिमे ने इस चीज को बहुत ही बड़े तरीके से दिखाया था जब हमें जानने को मिला कि एरन का एक कॉमरेड एक रॉयल इंसान है, लेकिन फिर भी हिस्टोरिया को कभी भी एक बड़े रोल में हमें देखने को नहीं मिला। क्वीन बनने के बाद भी हिस्टोरिया का स्क्रीन टाइम बहुत ही ज्यादा कम था। Attack On Titan जैसे एक पॉलिटिकल एनिमे में अगर एक क्वीन को लीडरशिप रोल दिया जाता तो फिर शायद एनिमे और भी बेहतर हो सकता था। इसी बात का आशा हम पार्ट टू में कर सकते हैं। नंबर थ्री में है अजुमा भी तो स्टोरी लाइन। हिस्टोरिया के बावजूद भी हमें सीजन फोर में एक और ऐसा कैरेक्टर देखने को मिला जो कि सही से डेवलप नहीं हुई है, और वो है हिजुरू नेशन का एम्बेसडर और मिकासा का रिलेटिव कियोमी अजुमा भी। तो सीजन फोर में कियोमी का मिकासा के साथ एक बड़ा रोल होने के बावजूद भी स्टोरी के कंक्लूजन में हमें कियोमी के बैकग्राउंड के बारे में ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिला। इसलिए एरन के डेथ के बाद अगर मिकासा और साथ ही साथ इस स्टोरी लाइन को थोड़ा सा ऐड किया जाए तो शायद एंडिंग थोड़ा सा बेटर हो सकता है। नंबर दो में है कैरेक्टर्स का एपिलॉग। तो सच कहे तो Attack On Titan के फिनाले में किसी भी मेन कैरेक्टर के एपिलॉग स्टोरी को सही से दिखाया नहीं गया, और साथ ही साथ एडिशनल पेजेस में भी हमें बस मिकासा के बारे में ही थोड़ा सा जानने को मिला था। इसलिए अगर स्टोरी को कंक्लूड करने के दौरान इस चीज का ख्याल रखा जाए तो फिर शायद एनिमे का एंडिंग बेटर हो सकता है।
और नंबर वन में है पॉसिबल सीक्वल। एडिशनल पेजेस जब ऐड हुआ तब हमें Attack On Titan के एक पॉसिबल सीक्वल के बारे में पता चला। हम सबको ये पता है कि मांगा से एनिमे अडॉप्ट होने के दौरान बहुत कुछ कट कर दिया जाता है, तो फिर आखिर में हमें जो चीज़ देखने को मिला, अगर एनिमे में उसका एक एलाबोरेट सीन हमें देखने को मिल जाए तो फिर शायद हम थोड़ा सा सेटिस्फाई हो सकते हैं। तो गाइज यही था वो 10 पॉइंट जिसके जरिए Attack On Titan anime के एंडिंग को थोड़ा सा इंप्रूव किया जा सकता है। तो आपको क्या लगता है कौन से पॉइंट में अगर इंप्रूव किया जाए तो Attack On Titan anime ending और भी बेहतर हो सकता है? ये हमें नीचे कमरे में बता दीजिए। ऐसे तरह तरह videos के लिए हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आगे एक और नई वीडियो के साथ।